Okay, question self practice 9A का क्वेश्चन नंबर फोर्थ से मैंने रफ में एक्सप्लेन किया है। तो देखिए question number fourth is for each angle in group A, ठीक है, आपको टेबल दी गई है एक क्वेश्चन में जिसमें दो ग्रुप हैं, एक ग्रुप ए है जिसमें वैल्यूज़ हैं, ग्रुप बी है जिसमें दूसरी वैल्यूज़ हैं, ठीक है। तो आपको बोल रहा है for each angle in group A, angle group A के सारे एंगल्स जो दिए गए हैं, ठीक है, उनका कॉम्प्लीमेंट फाइंड करो, फाइंड इट्स कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, इन ग्रुप बी। फिर आपको चेक करना है, मैच करना है कि फर्स्ट वाले ग्रुप का जो पहला वाला है उसका बी से कौन सा वाला उसका सब कॉम्प्लीमेंट आया, बी वाले का कौन सा कॉम्प्लीमेंट आया, ऐसे सबके फाइंड करके फिर उनको मैच करना है, ठीक है। तो ग्रुप ए के सबसे पहले हमको कॉम्प्लीमेंट निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालते हैं, 90 से माइनस करके, ठीक है, याद रखना। कॉम्प्लीमेंट किससे करते हैं, 90 से माइनस करते हैं, और सप्लीमेंट होता है तो 180 से माइनस करते हैं, है ना। तो 20, पहला नंबर क्या है, 20 डिग्री, तो इसका कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए इसको मैं 90 से माइनस करूंगी। 90 से माइनस करी तो कितना आ गया, 70 डिग्री, ठीक है। That means 20 का क्या कॉम्प्लीमेंट है, 70 डिग्री। सेकेंड है 10, 10 डिग्री, 10 डिग्री का निकालने के लिए 90 से माइनस किया तो 80 डिग्री। सबको ऐसे 90 से माइनस करना है फर्स्ट वाली ग्रुप ए के, ठीक है। इसको 90 से माइनस करोगे तो 55, 90 को 45 से माइनस किया तो 45, 90 को 60 से माइनस किया तो 30, 90 को 85 से माइनस किया तो 5, 90 को 65 से माइनस किया तो 25, ठीक है। अगेन आप क्या करोगे, जो टेबल दी गई थी ना क्वेश्चन में, इसको फिर से ड्रॉ करोगे, ठीक है। अब हम देखेंगे 20, 20 का क्या आया है, 70, तो ग्रुप बी में 70 कहाँ है, ये रहा, तो इसमें डालोगे फर्स्ट नंबर क्योंकि ये फर्स्ट वाले का आंसर है, ठीक है। फिर सेकंड टेन, टेन का क्या आया था complement, 80 degree, group B में 80 डिग्री ढूंढो, ठीक है। तो ये सेकंड, उसके नीचे लिख दोगे ये सेकंड का आंसर है। थर्ड वाले में 55 आया था, 55 कहाँ है, ये है थर्ड आंसर ये। 45 का 45 आया था, फोर्थ का ये हो जाएगा। फिफ्थ का 30 डिग्री आंसर है, फिफ्थ का 30 डिग्री। सिक्स्थ का 5 है तो सिक्स्थ इसमें डाल देना, और सेवेंथ का कितना है 25, तो सेवेंथ में 25। बस इतना ही करना है, ठीक है। फिर आता है हमारा question number 5। Question number 5 is for each angle in group A, group A के एंगल्स जो है उनका अब क्या फाइंड करना है हमको, सप्लीमेंट फाइंड करना है। सप्लीमेंट मतलब ग्रुप ए के अब सारे एंगल्स को किससे माइनस करना पड़ेगा, 180, 180, 180 से। इसमें हमने 90, 90 से माइनस किया था, यहाँ 180, 180 से, ठीक है। तो 180 में से जब 140 को माइनस करोगे तो कितना आएगा, 40। 180 से जब 70 को माइनस करोगे तो 110, ठीक है। फिर 100, इसको 179 को माइनस करोगे तो 1, 165 को करोगे तो 15, ठीक है। 45 को करोगे तो फिफ्टी फाइव को करोगे तो one twenty five, forty five को करेंगे तो वन थर्टी फाइव, एट्टी को करेंगे तो हंड्रेड, ठीक है। अगेन ये टेबल बनाओगे। अब पहले का आंसर क्या आया है, वन फोर्टी का फोर्टी, तो ग्रुप बी में ढूंढो फोर्टी कहाँ है, ये रहा, तो इसके नीचे डालोगे वन नंबर। ग्रुप टू का, टू का सेवेंटी का वन हंड्रेड टेन आंसर आया है, तो ग्रुप बी में वन हंड्रेड टेन ढूंढो और उसमें सेकेंड लिखो। तो ऐसे आपको सारे आंसर्स लिख के उसका नंबरिंग कर देना है, ठीक है। तो ये था हमारा question number five. Okay, now question number six is two complementary angles are in the ratio seven ratio eight, then find the angles. आपको बोल रहा है कि दो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का रेशियो जो है वो सेवन रेशियो एट है, ठीक है। दो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स नहीं बता रहा है, ठीक है, आपको उनका रेशियो दिया गया है, ठीक है। तो आपको उनको एंगल्स बताने कि वो एंगल्स कितने होंगे। तो सबसे पहले आप लिखोगे क्वेश्चन से कि टू कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स जो है उनका रेशियो कितना है, सेवन रेशियो एट, ठीक है। अब हम क्या होता है, जब भी क्वांटिटीज हमको रेशियो में दी गई रहती है तो उसको हमको पहले ऐसे हम अलग-अलग नहीं ले सकते कि पहला सेवन होगा दूसरा एट होगा, नहीं, क्योंकि वो रेशियो में है। तो उनके लिए पहले हमको एक कॉमन रेशियो लेना पड़ेगा, जो कि हम क्या बोलेंगे, एक्स। हम लिखेंगे let the common ratio is x, okay. Then the angles are, अब एंगल्स को हम दोनों को अलग-अलग करके लिख सकते हैं, सेवन एक्स और दूसरा क्या होगा, एट एक्स, ठीक है। अब हम जानते हैं कि ये दोनों क्या हैं, कॉम्प्लीमेंट्री हैं, तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का सम कितना होता है, नाइन्टी डिग्री। तो लिखेंगे कि ये दोनों एंगल्स क्या हैं, कॉम्प्लीमेंट्री है, जिनका सम नाइन्टी है, तो दोनों को ऐड कर देना, seven x plus eight x is equal to ninety degree, ठीक है। सेवन एक्स में एट एक्स ऐड होगा तो fifteen x is equal to ninety degree. यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालनी है, उसके साथ फिफ्टीन जो है वो मल्टीप्लाई में है तो वहाँ जाके डिवाइड में नाइन्टी को फिफ्टीन की टेबल में नाइन्टी कितनी टाइम्स में आता है, सिक्स टाइम्स में, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, सिक्स डिग्री, ठीक है। अब ये एक्स की वैल्यू आई है, मतलब ये कॉमन रेशो की वैल्यू आई है, तो एंगल निकालने के लिए सेवन एक्स था, मतलब सेवन इंटू सिक्स करेंगे तो पहला एंगल निकल आएगा फोर्टी टू डिग्री। दूसरा क्या था, एट एक्स, एट एक्स मतलब एट इंटू एक्स करेंगे तो एट सिक्स जा फोर्टी एट डिग्री। तो दो एंगल्स क्या होंगे वो, forty two degree and forty eight degree, okay. Now question number seventh is two supplementary angles are in the ratio three ratio seven, find the angles, ठीक है। अब जस्ट अपोजिट इसका सप्लीमेंट्री के लिए दिया है, लेकिन रेशियो ही दिया है थ्री रेशियो सेवन। तो मैंने क्या बोला, इनको अलग-अलग ऐसे नहीं लिख सकते, एक कॉमन रेशियो लेना है। कॉमन रेशियो क्या होता है, एक्स होगा, ठीक है। तो दोनों का कॉमन रेशियो क्या है, एक्स है, ठीक है। फिर अब इनको अलग-अलग लिख सकते हैं, एक थ्री एक्स है, दूसरा सेवन एक्स है।
जस्ट बिकॉज़ ये सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं तो इन दोनों का सम कितना होगा? 180 के बराबर। तो three x plus seven x is equal to one eighty degree. Seven में थ्री ऐड होगा तो कितना बन जाएगा? Ten x is equal to one eighty degree. X बराबर वन एट्टी अपॉन टेन किया, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई? एटीन डिग्री, ठीक है। अब ये एक्स कॉमन रेशियो की वैल्यू आई है। पहला एंगल हमने क्या माना था? थ्री एक्स मतलब थ्री इंटू एटीन और दूसरा सेवन इंटू एटीन। तो जब three into three into eighteen करोगे तो कितना आएगा? फिफ्टी फोर डिग्री, और सेवन इंटू एटीन करोगे तो वन ट्वेंटी सिक्स डिग्री, ठीक है। तो ये आंसर लिख देंगे कि first angle fifty four, second angle is one twenty six degree. Okay, now question number eighth is tell whether the angles are only adjacent. आपको बताना है कि जो एंगल्स हैं या तो वो ओनली एडजेसेंट है या adjacent and from a linear pair, ठीक है। आपको बताना है या तो वो एडजेसेंट है या adjacent and from a linear pair है, या तीसरा क्या नॉट एडजेसेंट है, ठीक है। तीन चीज़ आपको दी है, या तो वो पेयर ऑफ एंगल जो है वो एडजेसेंट होगा, या एडजेसेंट और लीनियर पेयर होगा, या तो नॉट एडजेसेंट होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन अब देखो इसमें ये डायग्राम है, इसमें हमको बोल रहा है पहला वन एंड फोर क्या होंगे, एंगल वन और फोर क्या होंगे। तो एंगल वन एंड फोर जो है वो एडजेसेंट भी हैं, ठीक है, एडजेसेंट भी हैं और क्या है लीनियर पेयर भी बना रहे हैं, इन दोनों का सम वन एट्टी के बराबर होगा। तो इसका आंसर क्या लिखोगे, सेकंड वाला, adjacent and form a linear pair, ठीक है। ऐसे ही टू और थ्री, ये टू और थ्री क्या होंगे, लीनियर पेयर, क्योंकि ये दोनों एक ही लाइन पे हैं और एडजेसेंट भी हैं, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, adjacent form a linear pair, ठीक है। सी वाले का क्या आंसर, थ्री और फोर्थ क्या है, थ्री और फोर्थ, ठीक है, ये क्या है, सिर्फ एडजेसेंट है, क्योंकि ये एक लाइन पे नहीं बन रहा है, ये वाला थ्री वाला एंगल इस वाली लाइन पे है, फोर वाला एंगल इस वाली लाइन पे है, है ना, तो ये सिर्फ एडजेसेंट है, तो लिखेंगे ओनली एडजेसेंट पहला वाला, ठीक है। डी वाले में एंगल थ्री और एंगल वन क्या है, थ्री और वन क्या है, तो ये एडजेसेंट भी नहीं है ना तो लीनियर पेयर है, तो क्या लिखेंगे, not adjacent. Okay, question number ninth is find the measure of the lateral angles, ठीक है, आपको मेजर करना है लेटरल एंगल्स का सम। तो देखिए मैंने आपको बताया था अभी डेफिनेशंस में कि लीनियर पेयर में, लीनियर पेयर में जितने भी एंगल्स बनते हैं उनका सम वन एटी होता है। लीनियर पेयर का मतलब होता है एक ही लाइन पे बने एंगल्स, ठीक है। तो ये देखिए एक ही लाइन पे ए भी बन रहा है, नाइन्टी भी, दोनों एक ही लाइन पे है ना, ठीक है। तो इन दोनों का सम कितना होगा, वन एटी। तो हम लिखेंगे बाय लीनियर पेयर से ए और नाइन्टी का सम जो है, यहाँ पे आपको क्वेश्चन में नाइन्टी नहीं दिया है, लेकिन आपने खुद से पहचाना कि ये स्ट्रेट लाइन एंगल जो है वो नाइन्टी ही होता है, एग्जैक्ट नाइन्टी है ना, इसलिए तो ए और नाइन्टी का सम कितना होगा, वन एटी, ठीक है। फिर अब ए की वैल्यू निकालनी है तो नाइन्टी उसके साथ प्लस में है, वहाँ जाके माइनस में, तो वन एटी में से नाइन्टी माइनस किया तो कितना आ गया नाइन्टी, मतलब ए की वैल्यू क्या आ गई नाइन्टी, ठीक है।
बी वाले में आपको कौन सा वेरिएबल दिख रहा है? पी मतलब पी की वैल्यू निकालनी है। पी की वैल्यू निकालने के लिए फिर से लीनियर पेयर प्रॉपर्टी लगानी पड़ेगी। लीनियर पेयर प्रॉपर्टी क्या होती है? जब एक ही एंगल मतलब एक ही लाइन पे सारे बने हुए एंगल का सम 180 होता है। तो यहाँ पे एक ही लाइन पे कौन कौन से एंगल बने हैं? 108 और पी तो हम लिखेंगे 108 और पी का सम कितना है? 180 डिग्री। पी की वैल्यू निकालने के लिए 108 प्लस में वहाँ जाके माइनस में हो जाएगा। 180 से जब 108 माइनस होगा तो 72 डिग्री आ जाएगा। ठीक है? सी डी सी वाला देखिए, एक ही लाइन पे बन रहे हैं एक्स और थर्टी नाइन है ना? तो इन दोनों का सम भी कितना होगा? वन एट्टी के बराबर। एक्स की वैल्यू निकालनी है तो थर्टी नाइन को वहाँ ट्रांसफ़र करेंगे तो माइनस में हो जाएगा। वन एट्टी में से थ्री थर्टी नाइन माइनस करेंगे तो वन फोर्टी वन आ जाएगा। ठीक है? डी वाला देखिए, इसमें एक ही लाइन पे बन रहे हैं स्ट्रेट वाली, ठीक है? तो सेवन बी और टू बी का सम कितना होगा? वन एट्टी के बराबर। सेवन बी और टू बी को ऐड करेंगे तो nine B nine B is equal to one eighty. B की वैल्यू निकालनी है तो बी के साथ नाइन जो है वो मल्टीप्लाई में वहाँ जाके डिवाइड में हो जाएगा। नाइन वन जा नाइन करेंगे, नाइन टू जा एटीन, ठीक है? तो बी की वैल्यू क्या आ गई? ट्वेंटी डिग्री। लेकिन हमको बी की नहीं निकालनी थी, हमको इन दोनों एंगल्स की निकालनी थी। तो पहला क्या है? सेवन बी डिग्री, है ना? पहला क्या एंगल है? सेवन बी डिग्री। तो सेवन इंटू बी बी की वैल्यू आ गई ट्वेंटी तो सेवन इंटू ट्वेंटी मतलब वन फोर्टी डिग्री। और दूसरा क्या है? टू बी डिग्री। तो टू इंटू बी डिग्री की वैल्यू क्या है? ट्वेंटी। तो टू इंटू ट्वेंटी किया तो वन फोर्टी डिग्री, ठीक है? ई वाला ऐसे ही, इसमें तीन, अब देखो इसमें एक लाइन पे तीन एंगल्स बन रहे हैं, sixty two B, Y B, fifty three B, तीनों इसी लाइन पे हैं। तो लीनियर पेयर से इन तीनों का सम वन एट्टी के बराबर होगा, ठीक है? फिर इसमें इन दोनों को जोड़े सिक्सटी टू और फिफ्टी थ्री तो कितना हो गया? One hundred fifteen plus Y is equal to one eighty. Y की वैल्यू निकालनी है तो वन हंड्रेड फिफ्टीन को वहाँ ट्रांसफ़र करेंगे तो ये प्लस में होकर वहाँ माइनस हो जाएगा, वन एट्टी में से जब माइनस होगा तो सिक्सटी फाइव डिग्री, ठीक है? एफ वाले में भी ऐसे ही तीनों बी बी एंगल्स जो है वो एक ही लाइन पे हैं, तो तीनों बी का सम जो है वो वन एट्टी, तो तीन बी मिलके थ्री बी बन गए, B B B three B, ठीक है? बी की निकालना है तो थ्री उसके साथ मल्टीप्लाई में वहाँ जाके डिवाइड में थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, जीरो का जीरो, तो बी की वैल्यू क्या आ गई? Sixty degree. ओके, जी वाले में भी ऐसे ही लीनियर पेयर लगाना है, लेकिन लीनियर पेयर दो बार लगेगा। क्यों? क्योंकि एक बार इस वाली लाइन पे लिए लगाएंगे तो ये दोनों एंगल्स हैं, ठीक है, इस लाइन पे, तो इन दोनों का सम वन एट्टी के बराबर होगा। वन थर्टी नाइन और डी का सम वन एट्टी के बराबर होगा। डी निकालना है तो वन थर्टी नाइन को माइनस करें, one eighty minus one thirty nine तो कितना आ गया? Forty one degree. और अगेन अब इस लाइन के लिए निकालेंगे, जो इस लाइन पे ये दोनों एंगल्स बन रहे हैं तो इन दोनों का सम वन एट्टी के बराबर होगा। सी निकालने के लिए फोर्टी नाइन को वहाँ ट्रांसफ़र करेंगे तो वन एट्टी से फोर्टी नाइन माइनस होगा तो वन थर्टी वन, तो सी आ गया फोर्टी वन डिग्री और डी कितना आ गया? वन थर्टी वन डिग्री, ठीक है। ऐसे ही एच है इस वाली लाइन में निकालने के लिए, लेकिन ये देखो ये दोनों का सम नाइन्टी डिग्री के बराबर होगा क्योंकि ये दोनों नाइन्टी डिग्री का एंगल बना रहे हैं, ठीक है।
तो F plus thirty two ninety degree, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री है, ठीक है। फिर माइनस करें तो फिफ्टी एट आ जाएगा। और ऐसे ही यहाँ पे भी ये दोनों नाइन्टी डिग्री पे बन रहे हैं तो इन दोनों का सम नाइन्टी के बराबर होगा, तो यहाँ से जी निकल आएगा। तो एफ कितना आया फिफ्टी एट, जी कितना आया twenty five. Question number tenth देखिए, फाइंड करना है हमको। इसमें हमको बी की इफ़ यदि ए यदि वन हंड्रेड टेन है तो बी की वैल्यू फाइंड करो। तो देखो ये वाला अपने एंगल से आपको फिफ्थ नंबर की डेफिनेशन में मिलेगा, रिफ्लेक्स एंगल है, ठीक ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट्री उसमें पूरा रिफ्लेक्स में थ्री सिक्सटी लेते हैं, ठीक है। तो ए और बी का मतलब सम जो है वो कितना होगा थ्री सिक्सटी, ठीक है, क्योंकि ये रिफ्लेक्स एंगल है, मतलब रिफ्लेक्स एंगल नहीं है, पूरा कंप्लीट एंगल है। तो कंप्लीट एंगल में क्या लेते हैं थ्री सिक्सटी। तो हमने बोला ए और बी का एंगल्स का सम जो है वो थ्री सिक्सटी है। अब उसमें से ए की वैल्यू तो गिवन है वन हंड्रेड टेन, लेकिन बी की वैल्यू नहीं है, तो बी को as it is is equal to three sixty. B की वैल्यू निकालनी है तो थ्री सिक्सटी में से वन हंड्रेड टेन को माइनस कर देंगे तो टू फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। इसका बी देखिए, बी की वैल्यू निकालनी है जब ए की वैल्यू है one one upon four, right angle S, ठीक है। एंगल एस जो है वो नाइन्टी राइट एंगल है, ठीक है। तो राइट राइट एंगल की वैल्यू क्या होती है नाइन्टी डिग्री, तो one one upon four into ninety कर दिया, इसकी जगह नाइन्टी लिया है, ठीक है, क्योंकि राइट एंगल है एस, तो एस की वैल्यू कितनी होगी नाइन्टी डिग्री, ठीक है। फिर क्या आ जाएगा, यहाँ लिख दीजिएगा एंगल एस की वैल्यू क्या हो जाएगी नाइन्टी डिग्री, ठीक है। फिर हम लिखेंगे इसको मिक्स्ड सेम प्रॉपर में चेंज किए तो फोर वन जा four, four plus one five upon four into ninety. जब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा one hundred twelve into five degree, ठीक है। अब सेम एंगल ए और बी का सम कितना है थ्री सिक्सटी, इसमें ए की वैल्यू कितनी हो गई है one hundred twelve point five degree, B की निकालनी है तो इसको थ्री सिक्सटी से माइनस कर देंगे तो इतना आ जाएगा। अब हमको ऐसे ही आंसर देना है जैसा ए दिया है, ठीक है। तो इसको पहले क्या करेंगे मिक्स्ड में चेंज करेंगे, मिक्स्ड में डिवाइड करेंगे, ठीक है। फोर को इलेवन से डिवाइड करेंगे तो फोर टू जा एट आ जाएगा, ठीक है। अब इसको मिक्स्ड में लिख देंगे टू सही थ्री बाय फोर, ये राइट एंगल एस, ठीक है, ये हो गया। फिर क्या आता है अपन का सी, सी में अब बी की वैल्यू निकालनी है तो ए, ए मतलब ए की निकालनी है, बी दिया है तो बी की जगह इतना रखेंगे और पुट कर देंगे वैल्यू ए की आ जाएगी। ऐसे ही सेम इसका डी वाला है, बी की वैल्यू निकालनी है जब B minus three A is equal to forty है, तो देखो B minus three A is equal to forty है तो बी की क्या थ्री ए को हम ट्रांसफ़र करेंगे वहाँ पे फोर्टी के पास, तो माइनस का वहाँ पे प्लस बन जाएगा, ठीक है, ये माइनस है तो वहाँ जाके प्लस बन जाएगा, ठीक है। तो फोर्टी प्लस थ्री ए, और एक तो हमने जानते हैं कि दोनों का सम कितना है थ्री सिक्सटी, तो यहाँ से बी की निकालेंगे तो ए को ट्रांसफ़र करेंगे तो थ्री सिक्सटी माइनस ए। अब देखो बी की हमारे पास दो वैल्यू हैं, ये भी बी के बराबर है, ये भी बी के बराबर है, तो दोनों को बी की वैल्यूज़ को इक्वल लेके चलेंगे, ठीक है।
तो इसकी वैल्यू क्या है? Forty plus three A equal thirty six minus A. अब ए ए वालों को एक तरफ करो, थ्री ए ऑलरेडी है, इस वाले ए को वहाँ ट्रांसफ़र करेंगे तो plus A, three sixty already है, नंबर वाले को वहाँ ट्रांसफ़र करेंगे तो forty, three A plus A four A बन जाएगा और यहाँ पे थ्री ट्वेंटी, ठीक है। तो ए बराबर three twenty upon four, cancel करो, फोर वन जा फोर, फोर एट जा थर्टी टू, जीरो का जीरो, तो ए की वैल्यू क्या आ गई? एटी डिग्री। लेकिन हमको तो निकालनी बी की है, तो एक कंडीशन क्या लिए थे, A plus B is equal to three sixty ना, तो थ्री सिक्सटी में से ए वाले को माइनस कर दो, थ्री सिक्सटी में से एट्टी को जब माइनस करोगे तो टू एटी डिग्री आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, find the values of A B C D. आपको डायग्राम से ए बी सी डी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पे देखिए जब भी ये बड़ा एंगल बनता है मतलब चारों का एंगल्स का सम कितना है थ्री सिक्सटी, तो कितने seventy plus sixty plus A is equal to क्या लेंगे थ्री सिक्सटी, ठीक है। यहाँ ऐड करेंगे सात छः तेरह हो जाएगा, जीरो का जीरो वन थर्टी हो गया। ए की वैल्यू निकालने के लिए थ्री वन थर्टी को थ्री सिक्सटी से माइनस कर देंगे तो टू थर्टी, ठीक है। बी में हमको चार एंगल्स दिए हैं तो चारों एंगल्स का सम कितना होगा वन थ्री सिक्सटी, तो चारों को ऐड करेंगे one twenty five plus B plus fifty nine plus one hundred ten is equal to three sixty. B को छोड़ के बाकी सारी वैल्यूज़ को ऐड किया तो कितना आ गया two ninety four plus B is equal to three sixty, ठीक है। बी की वैल्यू निकालनी है तो थ्री सिक्सटी में से टू नाइन्टी फोर को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा सिक्सटी सिक्स डिग्री। सी की देखिए, सी में भी चार एंगल्स हैं, ninety ninety four C five C, चारों को ऐड करके देखिए नहीं, अब four C plus five C is equal to ninety plus ninety, क्योंकि ये दोनों उसके दूसरी लाइन, तो इनको नाइन सी करो, इधर वन एट्टी करो और सी की वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पे भी इतने सारे एंगल्स है, लेकिन सारे एंगल्स का सम कितना होगा थ्री सिक्सटी, तो डी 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 आपस में ऐड होकर थ्री डी बन जाएंगे, sixty two sixty two add होकर वन ट्वेंटी फोर बन जाएंगे, वन जीरो फाइव और फोर्टी सेवन ऐड होकर वन फिफ्टी टू हो जाएंगे, फिर वन ट्वेंटी फोर और वन फिफ्टी टू ऐड होंगे तो टू सेवेंटी सिक्स बन जाएंगे, फिर डी की वैल्यू निकल आएगी, ठीक है। Question number twelfth is name the pair of vertically opposite angle. आपको ये डायग्राम में वर्टिकली अपोजिट एंगल्स के पेयर बनाने हैं। तो एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होता है, जो जस्ट उसके अपोजिट होता है। एंगल वन का अपोजिट कौन है फोर, टू के अपोजिट कौन है फाइव और थ्री के अपोजिट कौन है सिक्स। तो आप लिख दोगे वन फोर के बराबर, टू फाइव के बराबर, थ्री जो है वो सिक्स के बराबर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, how many pairs of vertically angles are in the diagram. इस डायग्राम में कितने पेयर्स हैं वर्टिकली अपोजिट, तो कितने होंगे छः, कितने वन टू थ्री ऊपर थ्री, वन टू थ्री नीचे, तो टोटल कितने हैं सिक्स, तो आप लिख दोगे सिक्स, ठीक है। तो ये चैप्टर बहुत इजी है, आपको जो नहीं समझ में आया इसमें से तो आप मुझसे अभी पूछना, ठीक है। और इसे अच्छी तरीके से बिल्कुल दूर दूर कॉपी में बिल्कुल क्लियरिटी से इसको नोट डाउन करोगे, ओके, thank you.